Hi everyone, welcome to digital GK classes. तो बिहार प्राथमिक शिक्षक भर्ती से रिलेटेड बहुत सारे अपडेट हैं, प्लीज़ पूरा देखिएगा। जो भी इन्फॉर्मेशन सामने आ रही है कि अगर महिला की सीट जो है अगर खाली रह जाती है तो वहाँ पर पुरुषों को मौका मिलेगा। साथ में ctet अपीयरिंग वाले स्टूडेंट्स जो कि काफ़ी समय से वेट कर रहे थे कि कहीं उनका रिजल्ट नहीं आएगा तो डीवी अफेक्ट हो जाएगा, सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाली हूँ कि कल की मीटिंग में ctet अपीयरिंग वालों के लिए क्या बयान सामने आया है। रिजल्ट पहले जारी होगा, महिला संख्या अगर कम होती है तो वहाँ पे वो सीट जो है पुरुषों को दिया जाएगा। एक लाख से अधिक भर्ती आपको पता है अक्टूबर में आने वाली है, उसकी क्या योग्यता है, क्योंकि सिक्स टू एट में क्या बीटीसी वालों, डीएलएड वालों को मौका मिलेगा या नहीं। अदर स्टेट के सारे अभ्यर्थी फॉर्म भर सकते हैं। प्लीज़ पूरा वीडियो देखिएगा। इस चैनल से आपको जो भी इन्फॉर्मेशन आती है, चाहे वो वैकेंसी से रिलेटेड हो, कोई भी डॉक्यूमेंट्स अपलोडिंग से रिलेटेड हो, वो इन्फॉर्मेशन मैं आपको सही समय पर देती रहूंगी, सो that आप अवेयर रहें कि कब कौन सी चीज़ें हो रही हैं। क्योंकि कई बार क्या होता है कि एडिट का मौका तो मिलता है बट बहुत सारे अभ्यर्थी जो हैं एडिट नहीं कर पाते हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहले मैं ctet अपीयरिंग से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन बताना चाहूंगी और ये पूरी जो लाइन है यहाँ पर ctet अपीयरिंग से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आई है। आप जानते हैं कि कल की बैठक हुई थी और उस बैठक में रिजल्ट जारी करने को लेकर कई अन्य मुद्दों पर चर्चा किया गया। ctet के अपीयरिंग उम्मीदवारों का रिजल्ट किस तरीके से जारी किया जाए, क्योंकि आप भी जानते हैं कि ctet का जब तक रिजल्ट नहीं आएगा तो उसमें बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं, मान लो किसी का ctet नहीं पास होता है तो वो तो बीपीएससी से ऐसे ही बाहर हो जाएंगे। इसीलिए ये सोच रहे हैं कि जो भी अपीयरिंग जो कैंडिडेट्स हैं उनका रिजल्ट हम किस तरीके से जारी करें, क्योंकि इनके प्रमाण पत्रों का सत्यापन ctet के रिजल्ट आने के बाद ही किया जा सकता है। क्योंकि आप भी जानते हो जब तक रिजल्ट नहीं आएगा तो आपके प्रमाण पत्र का सत्यापन कैसे हो सकता है। उसके नीचे देखिए लिखा है ताकि बाद में कोई समस्या उत्पन्न ना हो सके, तो इन सभी विषयों पर भी बैठक में बातें हुई हैं। शिक्षक बहाली की मेधा सूची तैयार करने पर भी बात हुई। तो अब आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। जितने भी ctet अपीयरिंग वाले स्टूडेंट्स हैं, आप सभी का जब रिजल्ट जारी हो जाएगा उसके बाद से ही आपका प्रमाण पत्र का सत्यापन होगा, ठीक है। तो अगर बीच में होता भी है डीवी तो आपको परेशान होना ही नहीं है, क्योंकि ये आप लोगों के लिए एक ऑप्शंस ढूंढ के रखे हैं, ठीक है। तो जो भी आपने अपलोड किया होगा एप्लीकेशन फॉर्म में वही लेकर आपको जाना होगा। वैसे तो रिजल्ट आ जाएगा। वहीं पर आप जानते हैं कि बीपीएससी के अनुसार नौ से बारह तक की शिक्षक भर्ती परीक्षा का रिजल्ट पच्चीस सितंबर तक जारी कर दिया जाएगा और एक से पांच तक के शिक्षक पद के लिए सभी सात लाख से अधिक अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्रों की जांच नहीं कराई जाएगी, इनका डीवी नहीं होगा। सबसे पहले क्या करेंगे, अंकों के आधार पर शॉर्ट लिस्टेड किए गए लगभग एक लाख अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्रों की जांच होगी। तो जितने भी शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स होंगे जो कि जिन कट ऑफ में जो है बने रहेंगे, जिनका नंबर अच्छा खासा होगा, तो आप अपनी तैयारी कर लो, क्योंकि रिजल्ट आने के बाद से आप सभी की डीवी प्रक्रिया स्टार्ट होगी। तो पहले रिजल्ट जारी होगा वन टू फाइव का, उसके बाद से ही डीवी होगा, ठीक है। और आप जानते हैं कि यहाँ पर मैंने कल भी आपको बताया था कि बीपीएससी टीआरई के कुल रिक्ति का सेवेंटी फाइव परसेंट सीट भरने के कारण न्यूनतम पासिंग मार्क्स को कम किया जा सकता है। जो कट ऑफ है वो अगर मान लो सीट नहीं भरती है तो कट ऑफ को कम करेंगे।
जो आपका मिनिमम क्वालिफाइंग क्राइटेरिया है, इसको भी कम किया जा सकता है। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो एक लाख सत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के लिए 75 परसेंट रिजल्ट देने का लक्ष्य रखा गया है और ये कल भी इस पे डिस्कशन हुआ है। इसमें एक से पाँच तक की रिक्ति में पचास परसेंट तथा नौ से बारह तक की रिक्ति में पैंतीस प्रतिशत सीट महिलाओं के लिए रिजर्व है। आप जानते ही हैं कि एक से पाँच में जो है पचास परसेंट महिलाओं के लिए, नौ से बारह में पैंतीस प्रतिशत सीट महिलाओं के लिए रिजर्व है। हाई स्कूलों में महिला अभ्यर्थियों की संख्या कम होने पर सीट पुरुष अभ्यर्थियों से भरा जाएगा। तो अब ऐसा नहीं है कि अगर सीट खाली रह जाएगी तो उस पर पुरुष को मौका नहीं मिलेगा, जितने भी मेल कैंडिडेट्स हैं उन सभी को भी वहां पर मौका जरूर मिलेगा। तो ये एक इन्फॉर्मेशन आई है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि सीट खाली ही रह जाती है, तो इस बार ऐसा नहीं होगा। अपने दोस्तों के साथ प्लीज़ शेयर कीजिएगा इन्फॉर्मेशन, सो that सभी को जो मैंने सुबह में बताया था कि आपको डॉक्यूमेंट्स को एक बार मैच करना है, तो प्लीज़ बीपीएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाइए और वहां पर अपने डॉक्यूमेंट्स मैच कर लीजिए। बीपीएससी टीआरई नाइन नौ से बारह वर्ग की भर्तियों में महिला अभ्यर्थियों की संख्या कम होने पर उसी कोटि के पुरुष अभ्यर्थियों को मौका दिया जाएगा, क्योंकि आप जानते हैं कि सीट खाली रहने के चांसेस नौ से बारह में है, वन टू फाइव में तो वैसे भी नहीं रहेगा, तो यहाँ पर महिला की सीट खाली रह जाएगी तो पुरुष अभ्यर्थियों को मौका दे दिया जाएगा। ठीक है, तो ये सारी चीजें मैंने आपको बताई हैं। और बीपीएससी टीआरई 2.0 स्टार्ट होने वाला है और इसमें सुनने में आ रहा है कि प्राथमिक के लिए कोई वैकेंसी नहीं आएगी, सिक्स टू एट के लिए वैकेंसी आएगी, वो भी बावन हजार। और आवेदन प्रक्रिया आपकी पंद्रह अक्टूबर से शुरू होने की संभावना है और हो भी जाएगा, समय बहुत कम है, तैयारी में लग जाओ। और बिहार में भी बीएड वाले प्राइमरी टीचर नहीं बन पाएंगे, आप जानते ही हैं, ये तो कल फैसला आया था जो कि मैंने आपको सुबह में बता दिया है। अब ये है आप सभी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट, शिक्षक भर्ती का दूसरा चरण अक्टूबर से, नवंबर में परीक्षा और दिसंबर में रिजल्ट। मतलब आपके पास मुश्किल से केवल सितंबर अक्टूबर ही है, नवंबर में आपकी परीक्षाएं हो जाएंगी। एक लाख शिक्षकों की आएगी वैकेंसी। योग्यता मैं आपको बताने से पहले एक बार बताना चाहूंगी कि सिक्स टू एट के लिए बावन हजार वैकेंसीज आने वाली है और नौ से बारह के लिए जो भी रिक्त पद रह जाएंगे उनको आगे आने वाली वैकेंसीज में जोड़कर उतना वो पद निकाल देंगे। ठीक है, और यहाँ पर एक चीज़ और सामने आ रहा है कि एक से पाँच के लिए कोई वैकेंसीज नहीं आएगी, क्योंकि एक से पाँच तक की रिक्ति नहीं आएगी। इन कक्षाओं के लिए पर्याप्त संख्या में शिक्षक रहने का अनुमान है और छः से आठ की कक्षाओं में शिक्षक पदों की रिक्ति नहीं थी, इसलिए छः से आठ की रिक्ति अधिक होगी। ठीक है, और यहाँ पर मैं आपको एक बार योग्यता बताना चाहूंगी ताकि आप सब समझ समझ जाएं। एक बात याद रखना, फिर से वैसा ही जैसा चल रहा था, अपीयरिंग वालों को भी मे भी मौका मिलेगा, चाहे वो डीएलएड लास्ट वाले हों, बीएड हों, CTET हों, अदर स्टेट वाले मेल फीमेल सभी कैंडिडेट्स को मौका मिलने वाला है। तो छः से आठ में आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए, CTET या फिर जो बीटेट होता है उसका पेपर टू पास होना चाहिए और बीएड या समकक्ष। वैसे छः से आठ में अगर आपने ग्रेजुएशन प्लस डीएलएड, क्योंकि आप जानते हैं यूपी में भी सिक्स टू एट की वैकेंसीज आई थी, तो ग्रेजुएशन के बाद अगर आपका डीएलएड होगा तो आपको सिक्स टू एट में भी मौका मिलेगा, बट इसके साथ CTET का पेपर टू आपका पास होना चाहिए, क्योंकि कई जगह क्या होता है कि लोग ट्वेल्थ के बाद से डीएलएड कर लेते हैं, आप जानते ही हैं। तो ये क्राइटेरिया ऐसा होगा, इसीलिए यहाँ पर ग्रेजुएशन मैंडेटरी है। ठीक है, ग्रेजुएशन, CTET या फिर जो बीटेट होता है उसका पेपर टू बीएड माध्यमिक के लिए तो आप जानते ही हैं ग्रेजुएशन होना चाहिए, एस्टेट आपका पास होना चाहिए पेपर वन का और बीएड, और इसमें आपका पीजी होना चाहिए एस्टेट व बीएड। तो यहाँ पर तो बीएड और यहाँ पर भी बीएड वालों को ही मौका मिलेगा सिक्स टू एट में भी। साथ में अगर आपका डीएलएड है, ग्रेजुएशन है, पेपर टू पास है, तो आप यहाँ पर बैठ सकते हैं, ठीक है। और एक चीज़ और मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूंगी, देखिए जैसा कि आप जानते हैं कि अभी सामान्य अध्ययन की लिखित परीक्षा हुई थी, सामान्य वर्ग के लिए चालीस, पिछड़ा वर्ग के लिए थर्टी सिक्स पॉइंट फाइव, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए चौंतीस, अनुसूचित जाति, जनजाति, महिला, दिव्यांग अभ्यर्थियों के लिए बत्तीस प्रतिशत आपको लेकर आना है। बट रिक्ति अगर का इनको सेवेंटी फाइव परसेंट हर हाल में भरना है, इसके लिए ये लोग न्यूनतम अंक को भी कम कर सकते हैं। अब एक चीज़ और याद रखना, जो लोग कट ऑफ के बारे में पूछते हैं, जब बीपीएससी की कट ऑफ आएगी तो आप भी एकदम से, जैसा कि रिजल्ट इनका पेपर आया रिजल्ट तो एकदम से अलग ही होगा, क्योंकि अभी जो लोग भी आपको कट ऑफ बता रहे होंगे या मैं भी, मैंने भी आपको बताया होगा, तो उसमें आपको डिफरेंस देखने को जरूर मिलेगा, क्योंकि इनका कट ऑफ ये कैसे बना रहे हैं, किसको साथ में रख के बना रहे हैं, ये किसी को भी नहीं पता है, ठीक है। और आपको अपनी तैयारी में लग जाना है, क्योंकि इसके जस्ट बाद आप सभी के प्रमाण पत्र की जांच होगी। उसके बाद से आप जानते ही हैं कि दोबारा से इनकी बैठक होने वाली है नई वैकेंसीज को लेकर कि कैसे हमको भर्तियां करानी है। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि अगले महीने ही बीपीएससी से दूसरे चरण के तहत वैकेंसी जारी कर दी जाएगी। बीपीएससी पेपर इसलिए कराएगा क्योंकि बीपीएससी के पेपर कराने का तरीका बहुत अच्छा है। लक्ष्य रखा गया है कि नवंबर के अंत तक परीक्षा और दिसंबर में परिणाम घोषित होगा। दूसरे चरण में लगभग एक लाख से अधिक वैकेंसीज होगी। इसमें छह से आठ के बावन होंगे और नौ से बारह के लिए रिक्त रहे पदों को भी दूसरे चरण की वैकेंसी में जोड़ने के बाद कुल रिक्ति होंगी। एक से पांच तक के शिक्षक की रिक्ति नहीं आएगी। शिक्षा विभाग का लक्ष्य है कि वर्तमान शिक्षक भर्ती का रिजल्ट जारी होते ही अक्टूबर के प्रथम सप्ताह में बीपीएससी को वैकेंसीज भेज दें, ताकि पंद्रह अक्टूबर तक आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो जाए। तो आप यहां पर देख सकते हैं कि आपको एक और मौका मिलने जा रहा है, ठीक है। तो इसमें आपको एकदम अच्छे से लग जाना है। और यहाँ पर आप, मैंने बता ही दिया है कि पुरुषों से भरी जाएगी आरक्षित सीट, अगर वहाँ पे महिला सीट नहीं मिलती है, ठीक है। तो ये इन्फॉर्मेशन मुझे आप सभी को देना है। तो एक बार फिर से आप सभी को मौका मिलने वाला है, दिसंबर में रिजल्ट आ जाएगा, तो साल के अंत तक ये लोग दो भर्ती जो है कंप्लीट कर देंगे। तो तैयारी में लग जाओ। योग्यता मैंने बता दिया है, सभी राज्य वाले फॉर्म भर सकते हैं। अगर आप की ये एलिजिबिलिटी है तो आप इस एग्जाम में बैठ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.